Hello friends, welcome to Gargi classes. Gargi classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम पढ़ रहे थे Nuclear Reactor के टाइप्स, जिसमें हम पढ़ चुके हैं B W R boiling water reactor, P W R pressurised water reactor. ये दो रिएक्टर हम पढ़ चुके हैं। तो आज हम पढ़ेंगे जो बाकी के बचे हुए रिएक्टर है उनका वन बाय वन स्टडी करेंगे। ओके, आइए डिस्कस करते हैं। प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर, जिसको हम कांडू रिएक्टर भी बोलते हैं। इसको हम कांडू रिएक्टर इसलिए बोलते हैं क्योंकि सी ए एन, जो इसमें सी ए एन है वो कनाडा, डी जो है वो है ड्यूटीरियम और यू जो है वो यूरेनियम। तो तीनों से मिलकर ये बना है कैंडू रिएक्टर। तो कैंडू रिएक्टर में कनाडा, क्योंकि ये जो प्रोटोटाइप जो है ना सबसे पहले डिजाइन किया था कनाडा ने, तो इसलिए इसका नाम कनाडा से सी एन ले लिया गया। ड्यूटीरियम इसलिए हो गया क्योंकि इसमें हम मॉडरेटर, मॉडरेटर भी और प्लस में कूलेंट यानी मंदक और शीतलक दोनों ही हम हैवी वाटर काम में लेते हैं, तो इसलिए इसका ड्यूटीरियम, जो कि क्या होता है deuterium, D two O, deuterium dioxide, और यू, यू यानी यूरेनियम, फ्यूल के रूप में हम यूरेनियम काम लेते हैं, इसलिए इसका नाम कैंडू रखा गया। तो हम देख लेते हैं इसकी वर्किंग कैसे क्या होगी, किस तरह से वर्क करेगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो होता है इसके अंदर कैलेंड्रिया, कैलेंड्रिया जो होता है ये पूरा एक वेसल के रूप में रहता है जिसमें हैवी वाटर इंक्लूड रहता है, प्लस में जो कंट्रोल, कंट्रोल रोड्स होती है वो इंक्लूड हो जाती है, और जो फ्यूल के जो बंडल्स होते हैं वो इसके अंदर यू लगे हुए रहते हैं जो वर्क करते हैं इसके साथ साथ, प्लस में मॉडरेटर इससे लिंक्ड होता है, हीट एक्सचेंजर जो होता है वो इससे लिंकअप रहता है। ये सारा इसमें कैलेंड्रिया में कंबाइन रहता है। तो हमारा जो इसके अंदर जो भारी जल है यानी मंदक जो होता है वो यहाँ पर हम हैवी वाटर ये रहा, तो ये सेपरेशन इसका कूलेंट का और जो हमारा ये मंदक है मॉडरेटर, दोनों सेपरेट रहते हैं। ऐसा नहीं है कि हैवी वाटर जो है ना यहाँ वाला ही मॉडरेटर है और यहाँ वाला ही कूलेंट है, दोनों काम में दोनों ले जा रहे हैं, लेकिन वर्किंग प्रोसेस जो है दोनों की अलग है। जो हैवी वाटर जो मॉडरेटर है यहाँ पर वर्क क्या कर रहा है, यहाँ वाला वर्क कर रहा है जो हमारे न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, ये हमारा यूरेनियम है, यूरेनियम पर अगर न्यूट्रॉन का जो है वो प्रहार किया तो उससे क्या होगा, ये यूरेनियम दो में टूटेगा, फिर दो से फिर ये ऐसे टूटता रहेगा, ये टूटता रहेगा। ओके, ये प्रोसेस फर्दर चलती रहेगी। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, हैवी वाटर काम में लेते हैं। और जबकि कूलेंट वाला जो हैवी वाटर है वो क्या, वो क्या काम करता है, वो क्या करता है, जो हीट होती है हमारी, हीट को आगे मूव करवाता है। जैसे यहाँ पर मान लो ये है, ये हमारी ये हमारा मॉडरेटर, ये हमारा एक्सचेंजर, जैसे यहाँ से हीट जो होगी वो जाएगी जब इसमें स्टीम एक्सचेंजर में, तो यहाँ पर जो है वो कूलेंट काम करेगा। कूलेंट क्या करेगा, हीट को क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा, जिससे क्या हो, स्टीम जनरेट हो सके। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मॉडरेटर में जो भारी जल है और प्लस में शीतलक में भारी जल है, उसका क्या वर्क है। अब हम देखते हैं कि यूरे जो ईंधन जो होता है, फ्यूल जो होता है, वो क्या होता है। फ्यूल जो होता है वो इसमें हम काम में लेते हैं यूरेनियम 235। यूरेनियम 235 जो होता है वो बंडल्स के रूप में हम क्या करते हैं, यहाँ पर डालते हैं। ये सारे कैलेंड्रिया में जो होता है, वेसल्स कैलेंडर में, उसके अंदर जो है ना फ्यूल के जो बंडल होते हैं उनको हम फ्यूल चैनल के थ्रू अंदर डालते हैं, ठीक है। ये ऐसे लगे हुए होते हैं और बीच बीच में क्या रहता है, मॉडरेटर का जो जल होता है, जो भारी जल होता है, वो इसके अंदर रहता है। तो फ्यूल के जो बंडल हो गए वो इसके अंदर हुए। जब इसमें जब जो जो फ्यूल के जो बंडल्स होंगे, जब इनमें हैवी वाटर से रिएक्शन होएगा, साथ में जब रिएक्शन वर्क करेगी, कंट्रोल रोड्स जो है वो इसका इसलिए काम में ली जाएगी। जब इसमें कंट्रोल होएगा तो क्या होगा, स्टीम जनरेट, हीट जनरेट होगी, और हीट से क्या होगा, ये हीट जो है वो यहाँ मूव करेगी। ये हीट एक्सचेंजर हो गया हमारा, या स्टीम जनरेटर जिसको बोलते हैं। यहाँ पर क्या होगा, स्टीम का जनरेशन होगा, और जब स्टीम जब जनरेट होएगी तो ये स्टीम लाइन के थ्रू कहाँ जाएगी, ये हमारी जाएगी टरबाइन में। टरबाइन से क्या होगा, टरबाइन से कुछ हीट जो होती है हमारी, कुछ सॉरी हीट नहीं, कुछ स्टीम जो होती है वो हमारी जाएगी जनरेटर। जनरेटर से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी। और इसी तरह कुछ जो हमारी हीट है, सॉरी कुछ जो जो हमारी स्टीम है वो जाएगी हमारी कंडेंसर। कंडेंसर जो होता है वो कूलिंग वाटर, जैसे लेक वगैरह या कोई भी वाटर रिसोर्सेज होते हैं उससे जुड़ा हुआ होता है, वो क्या हो जाते हैं, वो कूल हो जाती है और कूल होके वो वाटर में कन्वर्ट हो जाती है। वाटर में कन्वर्ट होके वापस से क्या होती है, वो स्टीम जनरेटर में जाती है, और ऐसे एक साइकिल सा बन जाता है और इस साइकिल में मूव करती रहती है, ऐसे ऐसे ये एक साइकिल में मूव चलता रहता है जब तक ये पूरा हमारा फ्यूल नहीं होता तब तक ये प्रोसेस चलती रहती है। अब हम देखते हैं कि जो हमारा ये कंट्रोल रोड्स है वो क्या काम करती है। कंट्रोल रोड्स जो होती है यहाँ पर, ये बेसिकली बोरोन की, कैडमियम की, इनकी बनाई जाती है। जो हमारी कंट्रोल रोड्स होती है वो इसको, जो हमारा पूरा सिस्टम है ये वाला, इसको कंट्रोल रखती है, यानी ये हमारा एक्सप्लोड ना कर जाए, हमारा जो डिस्ट्रॉय ना कर जाए, इसलिए क्या करती है कंट्रोल रोड्स इस पर पूरे सिस्टम पर कंट्रोल रखती है, इसलिए इसको लगाना जरूरी है। इस तरह हमने आज पढ़ा कैंडू रिएक्टर। अब हम देख लेते हैं कि कैंडू रिएक्टर के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, कि कैंडू रिएक्टर इंडिया में कहाँ कहाँ वर्क कर रहा है। जैसे हमारा जो राजस्थान में रावत भाटा है, उसकी जो यूनिट फर्स्ट से लेकर सिक्स सारी जो है वो कैंडू रिएक्टर पे बेस है, क्योंकि जब कनाडा से हमने जो टेक्निक ली थी सबसे पहले रावत भाटा में ही लगाई गई थी। फिर दूसरा है हमारा कैगा कर्नाटक में, वहां पर भी इसका वर्क हो रहा है। काकरापार गुजरात में, कलपकम गुजरात सॉरी कल्पकम तमिलनाडु में, नरोरा यूपी में। ये सारे जो है हमारे कनाडा बेस जो कैंडू रिएक्टर है, प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर है, ये सब इस पे वर्क कर रहे हैं। उसके अलावा हम देख लेते हैं कि जो ये प्रेशर ट्यूब होती है, इसको हमें प्रेशर ट्यूब को लगाने की जरूरत क्यों पड़ी? प्रेशर ट्यूब को लगाने की इसलिए जरूरत पड़ी क्योंकि जो हमारी फ्यूल की जो रोड्स होती है वो उसको हम छोटी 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 रोड्स बनाकर इसको क्या करें, हम ट्यूब के रूप में डाल रहे हैं। तो बंडल जैसे, तो बंडल के रूप में डाल रहे हैं, साथ ही हम बीच बीच में क्या डाल रहे हैं, मॉडरेटर को डाल रहे हैं। तो क्या हो रहा है, प्रोसेस जो हो रही है वो ईजी वे में हो पा रही है, इसीलिए हम प्रेशर ट्यूब को यूज कर रहे हैं। इसी तरह अब जो हमारा जो जो हमारा हैवी जो वाटर है, जो भारी जो जल है, इसको हम इतना प्रेशर करके रखा जाता है कि प्रेशर रख के रखा जाता है कि ताकि ये बिना उबले क्या हो, बिना उबले मतलब बिना उबले ऊंचे ताप पर क्या हो जाए, गर्म हो जाए। क्योंकि अब क्या होता है, वाटर में क्वालिटी होती है कि वाटर को जब हम हीट देते हैं, ठीक है, गर्म करते हैं एकदम, तो वो उबलने लगता है, उबलने के बाद वो स्टीम में डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रेशराइज हैवी वाटर में क्या हो रहा है, उसको हम क्या कर रहे हैं, जो हमारा ड्यूटीरियम डाइऑक्साइड यानी हैवी वाटर जो है उसको हम प्रेशर एकदम प्रेशर देके प्रेशर देके उसको क्या रख रहे हैं, हम अंदर रख रहे हैं। तो उससे क्या होगा, वाटर उबलेगा भी नहीं और साथ में हमारा क्या होगा, आराम से हम हीट एक्सचेंजर में जाके हीट जनरेट कर सकते हैं। क्योंकि कैलेंड्रिया के अंदर जो सिस्टम है ना, मतलब ये वाला आपको दिखाती हूँ मैं, ये जो हमारा सिस्टम है इसमें जो है ना, इस प्रोसेस में यहाँ पर हमारा कोई भी हीट जनरेट नहीं होगी। तो उससे क्या होगा, हमें हीट एक्सचेंजर में ही जाके क्या होगा, हमें स्टीम जनरेट होगी और हमें यही चाहिए कि यहाँ पर हमारा क्या हो, स्टीम जनरेट हो, जिससे हम टर्बाइन को दे दें और टर्बाइन से फिर क्या हो, इलेक्ट्रिसिटी वो जनरेटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाए। अब देख लीजिए, ये कैंडू रिएक्टर का मैंने एक वो लिया है, फोटो लिया है, जिसमें हम देख सकते हैं सेम, बिल्कुल सेम प्रोसेस जो होती है। कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ये कैंडू रिएक्टर और पीएसडब्ल्यूआर रिएक्टर क्या है, बल्कि ये पीएसडब्ल्यूआर और जो कैंडू रिएक्टर है बिल्कुल सेम प्रोसेस है इनकी, कोई कंफ्यूजन की कोई दिक्कत ही नहीं है। आप आराम से दोनों को सेम कर सकते हैं। जब कैंडू रिएक्टर पूछा जाता है तो आप प्रेशराइज हैवी वाटर की पूरी वर्किंग लिख सकते हैं, साथ ही उसमें जो मॉडरेटर है, कूलेंट है, फ्यूल है, सब सेम रहता है। अब पीएचडब्ल्यूआर की एक क्वालिटी और है, या एक खासियत जो बोल सकते हैं अपन, वो है कि पीएचडब्ल्यूआर जो है वो न केवल प्राकृतिक जो यूरेनियम है उसका उसका जो कुशलतापूर्वक प्रयोग करता है, बल्कि ये क्या करता है, जो बाई प्रोडक्ट होता है यानी उप उत्पाद के रूप में प्लूटोनियम भी प्रदान करता है। तो क्या हो गया, मतलब जितने साथ में तो ये यूरेनियम का तो प्रयोग कर ही रहा है जो इसका है, साथ में हमें प्लूटोनियम भी दे रहा है, मतलब मोर ईंधन, मतलब मोर फ्यूल दे रहा है हमें। और क्या है, भारत का जो पहला पीएसडब्ल्यूआर संयंत्र है वो हमने बताई दिया कि रावत भाटा में, इंपॉर्टेंट है ये, रावत भाटा में जो कनाडा के सहयोग से राजस्थान में लगाया गया है। तो आइए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम गैस कूल्ड रिएक्टर।
अब जैसा कि आप नाम देख रहे होंगे गैस कूल्ड रिएक्टर, इसका नाम ही गैस कूल्ड रिएक्टर क्योंकि गैस के रूप में हम क्या काम में लेते हैं, गैस के रूप में हम काम में लेते हैं यहाँ पर सी ओ टू, ठीक है, या फिर लेते हैं हम हीलियम। और कूल्ड, कूल्ड, कूल्ड यानी हो गया यहाँ पर कूलेंट, ठीक है, कूलेंट। अब कूलेंट में हम कौन से काम में लेंगे, इसमें हम कूलेंट के रूप में काम में लेंगे सी ओ टू को ही, ठीक है, ये हमारा रिएक्टर हो गया। जबकि मॉडरेटर के रूप में हम किसको काम में लेंगे यहाँ पर, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट को, ओके। तो जैसा कि नाम से दिख रहा है कि गैस कूल्ड रिएक्टर, अब जो है ना गैस कूल्ड रिएक्टर में हम सी ओ टू या हीलियम कोई भी काम में ले सकते हैं, लेकिन मैं जो रिएक्टर पढ़ा रही हूँ उसमें हम काम में ले रहे हैं C O two, carbon dioxide gas, और ईंधन के रूप में हमें काम क्या लेते हैं, यूरेनियम दो सौ पैंतीस। तो ये हमारा जो फ्यूल, तीनों चीजें हो गई है कि मॉडरेटर तो हमारा हो गया ग्रेफाइट, और जो हमारा कूलेंट जो होता है वो हो गया कार्बन डाइऑक्साइड, और फ्यूल जो है वो हमारा हो गया यूरेनियम टू थर्टी फाइव। ये हमारा डायग्राम है जिसमें आप देख सकते हैं कि रिएक्टर है, ये गैस जा रही है, और फिर ये ही हमारा हीट एक्सचेंजर है, इससे हीट जनरेट, सॉरी स्टीम जनरेट होकर टरबाइन में जा रही है, और बाकी की जो एक्स्ट्रा है वो हमारी कंडेंसर के थ्रू वापस ही आ रही है, एक साइकिल बन रहा है। तो देख लेते हैं, ये हमारा रिएक्टर है जिसको रिएक्टर कोर जिसको बोल सकते हैं अपन। इसमें हमारी क्या हुई है, कंट्रोल रोड्स लगाई गई है, और जो फ्यूल है वो यूरेनियम दो सौ पैंतीस यहाँ पर रखा गया है, और फिर उसके बाद में यूरेनियम टू थर्टी फाइव मॉडरेटर लगाया गया है। मॉडरेटर में ग्रेफाइट की जो रोड्स है वो लगाई गई है। अब ग्रेफाइट की जो रोड लगाई गई है उसका क्या वर्क होगा, उसका वर्क ये होगा कि ये हमारा फ्यूल है, उसके ऊपर उसके ऊपर अपन एन से क्या करते हैं, प्रहार करते हैं, तो ये वापस से दो में टूट जाता है, फिर ये दो से तीन में टूट जाता है, ऐसे ये एक प्रोसेस जो है वो चलती रहती है। तो इस प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए जो हमारी चेन रिएक्शन है ये, इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, ग्रेफाइट का यूज करते हैं। इसी तरह हम देखते हैं कि जो हमने सी ओ टू जो ली है, इसमें हम सी ओ टू क्यों ले रहे हैं, सी ओ टू इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि जब सी ओ टू काम में लेते हैं तो इसको कूलिंग के लिए क्या होता है, ये कूलिंग के लिए एक बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, क्योंकि वाटर जो होता है हमारा, अगर हम वाटर से कंपेयर करें तो वाटर जो होता है वो हाई टेम्परेचर पर उसको नहीं रख सकते हैं, जबकि इसको अपन क्या कर सकते हैं, गैस को हाई टेम्परेचर पर रख सकते हैं और हाई टेम्परेचर पर रखते हुए हम ऊर्जा उत्पन्न कर सकते हैं, जबकि वाटर के साथ हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो एक तरह से क्या हो गया, वाटर के वाटर के ऊपर CO2 क्या होता है, ज़्यादा लाभदायक होता है हमें, इसीलिए हम इसको यूज़ करते हैं। अब साथ ही इसका दूसरा बेनिफिट CO2 use करने का बेनिफिट हमें ये होता है कि विदाउट कोई फेज चेंज किए हुए, जैसे क्या होता है जल वाले में क्या होता है, वाटर हम यूज़ करते हैं तो वाटर को हम क्या करते हैं, लिक्विड से हम किसमें कन्वर्ट करते हैं, वेपर में कन्वर्ट करते हैं, यानी जो लिक्विड स्टेट है यानी द्रव अवस्था से हम क्या करते हैं, गैसीय अवस्था में बदलते हैं, यानी भाप में बदलते हैं। तो हमें क्या होता है, कन्वर्ट करना पड़ता है। जबकि ये तो क्या होता है, ऑलरेडी ऑलरेडी ये किसमें है, गैस गैस फॉर्म में है, यानी इसमें फेज में हमें कोई चेंज नहीं करना पड़ता है। जो गैस फॉर्म है उसी को गैस पे रहता है और बस केवल हमें एक हाई टेम्परेचर जो होता है ना उस पर इस जनरेट सॉरी इस रिएक्टर को पहुंचाना होता है कि बस एक बार हाई टेम्परेचर जनरेट कर लेगा, हाई टेम्परेचर पे पहुंच जाएगा तो क्या होगी, स्टीम जनरेट हो जाएगी और स्टीम से हम टर्बाइन चला लेंगे और फिर जनरेटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर लेंगे। साथ ही एक फायदा इसका जीसीआर का एक, एक फायदा और है कि जो हमारा गैस कूल्ड रिएक्टर है वो ईजी टू हैंडल है, कि क्योंकि क्योंकि हम इसको ईजीली हैंडल कर सकते हैं। बस केवल एक हाई टेम्परेचर पे जब ये पहुंच जाता है तो हम इसको ईजीली हैंडल कर सकते हैं, क्योंकि वाटर की जो हैंडलिंग होती है वो क्या होती है, कोरोजन उत्पन्न कर सकती है, दोनों में टकराव हो सकता है, पूरे सिस्टम में हो सकता है कि वो कोरस्ट कर जाए, ठीक है। लेकिन या फिर क्या होता है, कोई एक पार्ट होता है वो नष्ट हो जाए, या फिर दूसरा पार्ट होता है उसमें कोरोजन हो जाए, ठीक है, जो जो भी वाटर से जुड़ा हुआ है ना वो पूरा इफेक्ट हो सकता है। तो मतलब हमें क्या हो सकता है, चेंज करना पड़ सकता है, प्लस में मनी का खर्चा भी आ सकता है। तो इसके लिए हम क्या होगा, जो हमारा गैस कूल्ड रिएक्टर है उसमें जो है ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, केवल हम डायरेक्ट गैस के थ्रू जाता है, डायरेक्ट कन्वर्ट करता है और उच्च ताप पर रखना होता है और डायरेक्ट ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है। और CO2 जो है वो एक कूलेंट के रूप में काम करती है। CO2 यहाँ पर क्या है, कूलेंट के रूप में काम कर रही है, यानी जो हीट होती है हमारी उसको ट्रांसफर करेंगी हीट एक्सचेंजर में और फिर स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये भी एक बड़ा बेनिफिट हो गया कि जो गैस है वही कूलेंट के रूप में काम कर रही है। और जो हमारा यूरेनियम 235 जो है वो क्या होगा, जब अब अब देख लेते हैं यहाँ पर हमारा यूरेनियम 235 है, ठीक है। जब यहाँ पर जब हमारी चेन रिएक्शन होएगी तो CO2 क्या करेगा, हीट CO2 से हीट में कन्वर्ट हो जाएगी, ये हीट में कन्वर्ट हो गई, हीट में यहाँ पर ये कन्वर्ट हो गई, ठीक है। तो ये हीट में कन्वर्ट होने के बाद कहाँ जाएगी, हीट एक्सचेंजर में, यानी स्टीम जनरेटर में जाएगी। फिर स्टीम जनरेटर क्या करेगा, यहाँ पर स्टीम को डालेगा, स्टीम डेवलप करेगा, स्टीम से टरबाइन में जाएगी, टरबाइन से यहाँ पर हमारा जनरेटर लगा हुआ है और इलेक्ट्रिसिटी डेवलप हो जाएगी। इसी तरह जो एक्स्ट्रा जो हमारी है यहाँ पर कुछ, वो हमारे आ जाएगी कंडेंसर में। कंडेंसर जो है हमारे वाटर रिसोर्स से जो जुड़ा होता है, कूल्ड वाटर से, और फिर क्या होता है, ये यहाँ पर वापस से वाटर में कन्वर्ट हो जाता है और वाटर से एक साइकिल बन जाता है ऐसे, और उससे क्या होता है, ये प्रोसेस चलती रहती है जब तक हमारा यूरेनियम उसमें हम डालते रहते हैं रिएक्टर के अंदर। अब इसी में एक और आता है हमारा एडवांस गैस कूल्ड रिएक्टर। जो एडवांस गैस कूल्ड रिएक्टर है वो इसी का एडवांस वर्जन है जो कि यूके यूके ने बनाया था। और इसमें और एडवांस रिएक्टर में केवल इतना डिफरेंस है कि जो प्रोसेस जो है वो फास्ट होती है और जो जनरेट जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो ज़्यादा होती है। बाकी ऑलमोस्ट वर्किंग इसकी सेम है एडवांस कूल्ड रिएक्टर और गैस कूल्ड रिएक्टर की।
नेक्स्ट हम चलते हैं light water cooled graphite moderator reactor. जैसा कि नाम से दिख रहा है लाइट वाटर, इसमें हम क्या काम में ले रहे हैं, लाइट वाटर जो है हमारा वो तो है हमारा कूलेंट। लाइट वाटर कूल्ड यानी पे क्या हो गया, कूलेंट, कूलेंट ये तो हमारा कूलेंट हो गया। और ग्रेफाइट हमारा क्या है, मॉडरेटर। और फ्यूल यहाँ पर क्या है हमारा, यूरेनियम 235, यूरेनियम हमारा हो गया 235। अब इसकी वर्किंग देख लेते हैं हम कि कैसे क्या वर्किंग है इसकी। जो हमारा light water cooled graphite moderator reactor है वो यूएस ने डेवलप किया था, सोवियत यूनियन जो है। ये इस रिएक्टर में क्या होता है, लार्ज स्टील की क्या होती है, प्रेशर वेसल होती है, उसके अंदर क्या होती है, रोड्स, यूरेनियम जो है हमारा फ्यूल वो होता है, ग्रेफाइट जो होता है मॉडरेटर वो भी इसमें लगाया जाता है, साथ ही हमारा कूलेंट जो होता है लाइट वाटर वो भी इसके अंदर इनबिल्ट रहता है, ऐसे रहता है। कूलेंट यहाँ पर लगा हुआ होता है, प्राइमरी सर्किट में जो होता है वो कूलेंट लगा हुआ होता है। तो जब, जब हमारा जब चेन रिएक्शन होएगा तो चेन रिएक्शन से क्या होगा, हमारा जो यूरेनियम है वो कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, हीट में कन्वर्ट हो जाएगा। और हीट में कन्वर्ट होने के बाद किसमें जाएगा, हमारा हीट एक्सचेंजर में जाएगा। हीट एक्सचेंजर दोनों दो हीट एक्सचेंजर लगाए गए हैं यहाँ पर। एक बार हीट एक्सचेंजर चला गया तो फिर सर्किट 2 में जाएगा, फिर सर्किट 2 से यहाँ वाले हीट एक्सचेंजर में जाने के बाद क्या होगा, ये स्टीम जाएगी टरबाइन में और टरबाइन से जनरेटर में कन्वर्ट हो जाएगी। और साथ ही जो हमारा कंडेंसर है वो क्या करेगा, वो हमारे जो हमारी जो स्टीम है उसको वाटर में कन्वर्ट करेगा, उसको कूल कर देगा, जिससे वो वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा और एक साइकिल बनता जाएगा, ऐसे ऐसे साइकिल चलता रहेगा, मतलब इसमें डबल साइकिल बनेगा ऐसे और फिर उसके बाद ऐसे, मतलब एक बन जाएगा। और पंप के थ्रू हमारा पूरा रिएक्टर वर्क करता रहता है। बहुत सारे इसमें पंप लगे होते हैं और इसमें दो हीट एक्सचेंजर लगे होते हैं जो कि दोनों की वर्किंग इसमें चलती है। अब ग्रेफाइट मॉडरेटर का वही काम है जो मॉडरेटर करता है कि न्यूट्रॉन जो होता है उसकी गति को धीमा करता है। साथ ही इसमें टेम्परेचर जो होता है वो हमें हाई रखना होता है, टेम्परेचर को हाई रखना होता है। जैसे बॉइलिंग वाटर रिएक्टर है उसकी जो, उसमें जो होता है मॉडरेटर हम क्या रखते हैं, वाटर काम में लेते हैं, जबकि यहाँ पर हम क्या लेते हैं, मॉडरेटर ग्रेफाइट को वर्क लेते हैं। इस, इस रिएक्टर को हम आर बी एम के रिएक्टर भी कहते हैं। कभी शॉर्ट में पूछ ले कि डिस्क्राइब द आर बी एम के रिएक्टर, तो कैपिटल लेटर्स में इसको हम बोल सकते हैं आर बी एम के रिएक्टर। तो आज का ये टॉपिक पूरा हुआ। कल हम नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टाइप की वीडियो पर बात करेंगे। थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना करना ना भूलें। Bye, thank you.